गुरुजी प्रणाम। कई सारे लोगों के सवाल आ रहे हैं कि मई-जून की छुट्टी में, मई-जून की गर्मी की छुट्टी में आपका कोई योग कार्यक्रम उत्तराखंड अर्थात नैनीताल, रानीखेत, रामनगर, काशीपुर, हल्द्वानी आदि क्षेत्रों में होने वाला है। यदि हाँ तो लोगों को ज़रूर बताने का बताएँ। धन्यवाद।
स्वागत और अभिनंदन। यह तो वाकई में एक आवश्यक योग कार्यक्रम है, क्योंकि जब मैं पूना में था, महाराष्ट्र के कई सारे लोग हमारे जो गुजरात के मिलने वाले हैं, उन लोगों के भी उत्तराखंड में घूमने की इच्छा है। तो बहुत शीघ्र लोगों की रिक्वायरमेंट पर, लोगों की उत्सुकता पर एक हठ योग से जुड़ा हुआ कार्यक्रम जो कि कुंडली योग पर आधारित होगा। कुंडली योग और कुंडली तंत्र दोनों अलग-अलग कार्यक्रम हैं। इस कार्यक्रम का जो कुंडली योग है, इसका जो उद्देश्य होगा वो कुंडली शक्ति को किस तरह से जागृत किया जाए, ये सिखाया जाएगा। और जागृत होने के बाद में कैसे उसका उत्थान किया जाए, उसको अपलिफ्टमेंट कैसे किया जाए, उसको कैसे ऊपर उठाया जाए। क्योंकि जागृत तो कुंडली बहुत सारे लोगों की हो जाती है, किसी की कथा कीर्तन में हो जाती है, भगवान की कहानियाँ सुनने में हो जाती है, नाचते गाते हुए हो जाती है, लेकिन उसका उत्थान, ऊपर को उठाने की जो प्रक्रिया है, ये एक अलग क्षेत्र है। उत्थान होने के बाद में फिर जो आगे के विभिन्न चक्रास हैं, उन चक्रों पे उसको फिर धारण करने की योग्यता, प्रक्रिया, प्रशिक्षण भी दिया जाएगा। धारण करने के बाद में फिर आता है दर्शन की प्रक्रिया। जब आपकी कुंडलिनी शक्ति सपोज करो स्वाधिष्ठान से आपकी मणिपूरक चक्र तक उठ गई, ओके, जागृत होकर के उठ गए। पहले तो जागना मुश्किल है, जागने के बाद उसका उत्थान करना, उत्थान करने के बाद में फिर उसको हमने कुंड नाभि चक्र पे, मणिपूरक चक्र पे उसको रोक दिया, धारण कर लिया अपनी इच्छा अनुसार।
और उसके बाद में फिर वहाँ का एक सिस्टम शुरू होता है, एक दर्शन की प्रक्रिया शुरू होती है। दर्शन को हम अनुभव कहते हैं। जो अनुभव होते हैं वो मैंने दर्शन शब्द का उपयोग कर रहा हूँ, वहाँ की गतिविधियों की जानकारी होना, अचीवमेंट होना। दर्शन के बाद में फिर आता है एक, जब आगे तक जाएगी तो आता है फिर प्रदर्शन। प्रदर्शन, दर्शन और प्रदर्शन। दर्शन कहते हैं किसी गतिविधि को देखना, समझना। तो दर्शन के बाद में फिर आपके अंदर योग्यता आती है प्रदर्शन की। आप अपने उस दर्शन को प्रदर्शित कर सकते हैं, माने विज्ञान में कोश की बात होती है, यहाँ पे ये विज्ञान की बात हो गई है। और प्रदर्शन के बाद में फिर एक स्थिति आती है विसर्जन की, कि आप अपनी संपूर्ण यात्रा जो एक शिव और शक्ति का मेल है, मूलाधार चक्र से लेकर के स्वाधिष्ठान, मणिपूरक, अनाहत, विशुद्धा, आज्ञा, और फिर जो है जहाँ से ये ऊर्जा नीचे उतरी है इसको इसके स्थान तक पहुँचा देना, अर्थात ब्लैक होल से ऊर्जा पैदा हो रही है और उस शरीर के अंदर हमारे जो एक ब्रह्मांड है, एक ब्लैक होल है, वहाँ पर विसर्जित कर देना, जिसको योग और वेदांत की भाषा में मोक्ष कहते हैं, योग की भाषा में जो बौद्धिस्ट हैं उसे शून्य कहते हैं, जैनी महापरिनिर्वाण कहते हैं। एक मुक्त अवस्था, जीवन मुक्त अवस्था, अर्थात ऊर्जा जहाँ से आई है वहाँ वापस पहुँचा देना। अब इससे होगा क्या? इससे होगा कि तुम्हारे शरीर की जो इंद्रियों की क्षमताएँ हैं वो कई गुना बढ़ जाएँगे। बहुत हतप्रभ करने वाली आपके अंदर क्षमता असाधारण आ जाएगी। आप कभी भी बन सकते हैं, इन शक्तियों को जगा के कलाकार भी हो सकते हैं, आप बहुत अच्छे पहलवान भी हो सकते हैं। आप अपनी कुंडलिनी की ऊर्जा को जिस चक्र पर यदि आपने धारण कर लिया तो निश्चित रूप से बहुत सारी सिद्धियाँ, बहुत सारी क्षमताएँ, अचीवमेंट आपको प्राप्त हो जाएंगे। आपका पारिवारिक जीवन, आपका व्यक्तिगत जीवन, आपका सेक्सुअल जीवन, आपका शैक्षिक जीवन, आपका व्यवसायिक जीवन और आपका आध्यात्मिक जीवन, यदि आप जीवन के विभिन्न स्तरों पे अपना संपूर्ण सर्वांगीण विकास करना चाहते हैं तो निश्चित रूप से जो ये योग का कार्यक्रम उत्तराखंड में मई-जून के महीने में जो छुट्टियां पड़ रही हैं और जो मेरे दक्षिण भारत के या विभिन्न क्षेत्रों से जो लोग इसमें भाग लेने के लिए तैयार हो गए हैं, मैं उनके साथ-साथ और लोगों के लिए भी आमंत्रित कर रहा हूं कि जो लोग इसमें जुड़ना चाहें वो अपना रजिस्ट्रेशन करा दें और महिलाओं के लिए इसमें विशेष रूप से छूट है और अधिक जानकारी के लिए आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। Thank you so much. फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। ओम।